नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel SB medicine में। आज हम रिव्यू करने वाले हैं Neurobion forte tablet के बारे में। इसके क्या क्या उपयोग हैं, फायदे हैं, सावधानियां और सबको क्या क्या दुष्प्रभाव हो सकते हैं, जानकारी के लिए इस video को पूरा जरूर देखें। और अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आपको हर video की नोटिफिकेशन मिलते रहे। Neurobion forte tablet Procter and Gamble health care का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है, जिसकी प्राइस होती है इकतीस रुपये इकसठ पैसे पर स्ट्रिप। ये तीस tablet की स्ट्रिप होती है, जिसका कंटेंट्स होता है थियामीन मोनोनाइट्रेट दस एम जी, रिबोफ्लेविन दस एम जी, पायरिडॉक्सिन हाइड्रोक्लोराइड तीन एम जी और साइनोकोबालामिन होता है इसमें पंद्रह एम सी जी और निकोटिनामाइड होता है इसमें पैंतालीस एम जी और इसमें कैल्शियम पेंटोथेनेट होता है पचास एम जी। इस tablet का यूज़ आप डॉक्टर की सलाह से करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। यह tablet आपको डॉक्टर के प्रिस्क्राइब पे सभी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगी। Neurobion forte tablet एक मल्टीविटामिन सप्लीमेंट tablet है। इसका मतलब यह है कि यह शरीर में विटामिन बी की कमी को दूर करने का काम करते हैं। इस tablet का यूज़ एनीमिया यानी खून की कमी, तनाव रहना, मानसिक अगर आपको कोई कमजोरी है, त्वचा के संबंधी कोई रोग है और न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी है तो ऐसे में इसका यूज़ किया जाता है। साथ ही अगर आपको शारीरिक कमजोरी रहती है, बालों से रिलेटेड कोई समस्या है, कमजोर पाचन शक्ति अगर आपकी है, आपका वजन घट रहा है, नसों में दबाव है, मसल्स पेन रहता है, त्वचा के संबंधित कई रोग हैं, जॉइंट पेन है, मल में अशुद्धि और नींद से संबंधित कोई समस्या है, तब इस tablet का यूज आपको काफी फायदा दिलाएगा। और भी अगर आपको हार्ट डिसीज है, लीवर से रिलेटेड कोई समस्या है, कमजोरी की वजह से आपको चक्कर आते हैं, आंखों की समस्या है, गर्दन व कंधों के नरों में दर्द है या आपकी इम्यूनिटी कमजोर है, तो ये tablet आपकी इम्यूनिटी बढ़ाती है, आपको खराब कोलेस्ट्रॉल से भी बचाती है। साथ ही ये आरबीसी यानी रेड ब्लड सेल्स को भी बनाने में काफ़ी हेल्प करती हैं। आपको विटामिन की कमी है ये उसे भी पूरा करती हैं। इससे प्रेगनेंसी में भी आपको लेने की डॉक्टर द्वारा सलाह दी जा सकती है। अगर आपको मुंह में छाले हो गए हैं, आपकी स्किन डल हो गई है, स्किन पर पिंपल्स और ड्राइनेस आ गए हैं, तब भी ये काफ़ी कारगर tablet है। आपको नर्व डैमेज, ऑस्टियोआर्थराइटिस, थकान बनी रहना, दस्त लग गए हैं, हाथ पैरों में झुंझुनी होना, भ्रम की स्थिति, डिप्रेशन, याददाश्त संबंधी कोई समस्याएं हैं, डायबिटिक न्यूरोपैथी की अगर आपको समस्या है या फिर आपको आलस बने रहते हैं, तब ऐसी सभी कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए ये एक अकेली मल्टीपल tablet है जो कई सारे बीमारियों में आपको यूज में लेने की सलाह दी जाती है। जान लेते हैं इसके सावधानियों के बारे में। तो अगर आपको सीवियर लीवर या किडनी डिसीज है, तब ऐसे में आप इसका यूज करने से पहले एक बार डॉक्टर से सलाह जरूर लें, उसके बाद इसका यूज करें। और इसके यूज के समय आप ध्यान रखें कि आप शराब का सेवन ना करें।
डोज के बारे में जानें तो नॉर्मली इस tablet को दिन में आपको एक से दो बार लेने की सलाह दी जाती है, पर अलग अलग मरीज और उनकी कंडीशंस पर डिपेंड करता है कि इसका डोज क्या होगा। डॉक्टर्स ये आपको आपकी कंडीशन के ऊपर बताएंगे कि आपका इसका दो बार लेना है या तीन बार लेना है, तो बेटर ये रहेगा कि आप उनके सलाह के अनुसार इसका यूज़ करें। अब जान लेते हैं इसके होने वाले साइड इफेक्ट के बारे में। तो जो कॉमन साइड इफेक्ट आपको नजर आ सकते हैं वो हैं उल्टी या मतली होना, आपको ज़्यादा पेशाब आने की शिकायत नजर आ सकती है और आपको इचिंग हो सकती है। हो सकता है इन सभी साइड इफेक्ट के अलावा भी आपको कोई दूसरे साइड इफेक्ट नजर आए। अगर कोई दूसरे साइड इफेक्ट आपको दिखते हैं तब ऐसे में आप इसका यूज़ बंद करें और तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको video जरूर पसंद आया होगा। अगर video अच्छा लगा है तो इसे Like करें, Comment करें, Share करें और चैनल को subscribe करना ना भूलें। Thank you.